So hello everyone, welcome back to my YouTube channel online job Gyan. तो आज की जो वैकेंसी की मैं आपको अपडेट देने वाला हूँ, टाटा स्टील की तरफ से ये लेटेस्ट वैकेंसी आई है। अपडेट देखने से पहले जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो ज़रूर से आवेदन करिए। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी का अभी वीडियो का कमेंट सेक्शन में आपको जाना है और वहाँ पे आपको अपनी Educational Qualification को बताना है, ठीक है। अपनी क्वालिफिकेशन को बता देना और कौन से स्टेट से आप ये वीडियो देख रहे हो वो भी कमेंट करके बता देना, ताकि मुझे वहाँ पे काफ़ी सारी हेल्प मिलती है, जिससे कि मुझे पता चलता रहता है कि भाई आपकी क्या स्टेट है और आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, ठीक है। तो कमेंट करके ज़रूर से बता देना, ये पाँच सेकंड का ही काम है। टाटा स्टील की तरफ से यहाँ पे जो है लेटेस्ट वैकेंसी निकाली गई है। टाटा स्टील का ये पार्ट आपको देखने को मिलता है, Tata steel downstream product limited, ठीक है। इसी के थ्रू यहाँ पे वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी। अगर चाहें आप यहाँ पे टेंथ कैंडिडेट हो, ट्वेल्थ कैंडिडेट हो, आईटीआई कैंडिडेट हो या फिर आप ग्रेजुएशन कैंडिडेट हो, ठीक है, तो वो सभी उम्मीदवार आवेदन कर पाएंगे, चाहे वो मेल कैंडिडेट हो या फिर वो फीमेल कैंडिडेट हो, ठीक है। इसके लिए आपको कोई भी किसी भी टाइप का कोई एग्जाम नहीं होने वाला। बहुत ही अच्छा यहाँ पे सीटीसी आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको यहाँ पे मैं आपको अप्लाई का जो प्रोसेस है वो भी आपको बताऊंगा। तो वीडियो को बस पूरा ध्यानपूर्वक देखते रहना अंत तक। और जिन्होंने अभी तक हमारे टेलीग्राम को जाकर के ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज़रूर से ज्वाइन करिए, ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। और व्हाट्सअप ग्रुप का भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाकर के उसे भी ज्वाइन कर लेना। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर से करना, ताकि आपको आने वाली ही ऐसी अपडेट सबसे पहले देखने को मिल सकें। और अगर हम मैं बात करूं यहाँ पे बेनिफिट की, तो ये काफ़ी सारे बेनिफिट आपको देखने को यहाँ पे मिलेंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे रहने की व्यवस्था भी मिलेगी, खाने पीने की सुविधा, कैंटीन की सुविधा, बस की सुविधा और भी यहाँ पे कई सारी फैसिलिटी आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। और इसके लिए कैसे आपको फॉर्म को भरना है, कैसे आवेदन करना है, ये सभी जानकारी मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे मैं आपको पूरी डिटेल बताने वाला हूँ, देन कैसे आपको अप्लाई करना है, एग्जाम का प्रोसेस क्या होगा, कैसे आपको आवेदन करने के लिए लिंक पे जाना कहाँ पे है, ये सभी डाउट मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और यहाँ पे मैं आपको इस आर्टिकल के मदद से पूरी जो बेसिक डिटेल है उसके थ्रू मैं आपको जानकारी दूंगा, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक देखते रहना। जो भी कैंडिडेट नए हैं वो कमेंट करके अपनी क्वालिफिकेशन और किस स्टेट से ये वीडियो देख रहे हो वो भी बता देना, ठीक है, जिससे कि मुझे वहाँ पे काफ़ी सारी हेल्प मिलती है, ठीक है। मुझे वहाँ पे पता चलता रहता है कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है और किस स्टेट से आप वीडियो देख रहे हो, ठीक है भाई। तो कमेंट कर देना जरूर से। चलिए बात करते हैं यहाँ पे Tata steel downstream product limited, जो कि जमशेदपुर में ये कंपनी देखने को मिलेगी। इसी के रिगार्डिंग यहाँ पे 2314 पद के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। इसमें आपको आवेदन कैसे करना है ये प्रोसेस भी आपको मैं बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप पूरा वीडियो देखते रहना। टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया, टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, ज्वाइन नाउ बटन दे रखा है। व्हाट्सअप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे दो लेटेस्ट अपडेट जो है वो सबसे पहले देखने को आपको मिल जाएंगी। देखिए यहाँ पे जो है टाटा स्टील की तरफ से जो वैकेंसी निकाली गई है 2314 पद यहाँ पे देखने को आपको मिलेंगे। इसकी फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है आपको 21/8/2024 देखने को मिलेगी। टाटा स्टील जमशेदपुर की तरफ से ये वैकेंसी निकली है और आप लोगों को पता है कि जमशेदपुर में जब भी वैकेंसी निकलती है भाई बहुत ही अच्छा रेस्पॉन्स मिलता है, यहाँ पे आपके लिए बेनिफिट भी मिलता है बहुत ही बढ़िया। और यहाँ पे हम बात करेंगे इसकी शॉर्ट डिटेल के बारे में, तो यहाँ पे आपको जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड होंगे उनके लिए यहाँ पे बताया गया है कि कैसे फॉर्म को भरना है, एज लिमिट क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, कौन-कौन से पद हैं, ठीक है, आवेदन कब तक करना है, इसके लिए क्या एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये सभी जानकारी जो है वो आपको यहाँ पे डिटेल बाय डिटेल यहाँ पे बता रखी है, एक बार यहाँ पे जरूर से चेक कर लेना। टाटा स्टील की तरफ से यहाँ पे जो बेसिक डिटेल है वो आपको मैं बताने वाला हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, तो यहाँ पे Tata steel downstream product limited द्वारा ये वैकेंसी निकाली गई है। ये टाटा स्टील का ये पार्ट आपको देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे कि आपको यहाँ पे देखने को जो मिलेगा टाटा स्टील की तरफ से जो वैकेंसी निकाली है Tata steel downstream product limited company ने, ये बेसिकली ये स्टील के जो प्रोडक्ट होते हैं, भारी भरकम वाले जो स्टील के प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है, ये ठोस पदार्थ बनाने के लिए फेमस है। तो वहाँ पे इनके जो पदार्थ बनते हैं यानी कि जो प्रोडक्ट बनते हैं उनसे छोटे-छोटे जो आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि प्रोडक्ट छोटे-छोटे जो प्रोडक्ट होते हैं स्टील के, वो आपको छोटी-छोटी कंपनीज हैं वो आपको देखने को यहाँ पे मिल जाती हैं। तो उसी में यहाँ पे वैकेंसी निकली है। बम्पर मौका है आवेदन करने का, ज़रूर से आवेदन करिए। टोटल पोस्ट की बात करें तो 2314 पद देखने को मिलेंगे। अप्लाई मोड की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे ऑनलाइन के माध्यम से ही फॉर्म भरना होगा। पोस्ट नेम की बात करें हम तो यहाँ पे आप देखेंगे मैनेजर सेल्स का पोस्ट है, डिप्टी मैनेजर का पोस्ट है, जूनियर इंजीनियर का पोस्ट है और यहाँ पे हेड इंजीनियर का पोस्ट है, ठीक है। ये आपको यहाँ पे जो पोस्ट दे रखे हैं ये आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। इन्हीं के रिगार्डिंग यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। बात करें यहाँ पे हु कैन अप्लाई की, तो यहाँ पे कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। देखिए मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अप्लाई मोड की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे जो अप्लाई करना होगा आपको ऑनलाइन के माध्यम से करना होगा। इसका लिंक मैंने डायरेक्टली वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे देखिएगा आपको मिनिमम जो एज है वो 18 वर्ष, मैक्सिमम जो एज है वो 42 वर्ष देखने को मिलेगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे देखिए, अगर आपने टेंथ, आईटीआई, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन या फिर आपने बी बीटेक कर रखा है तो आप इसके लिए ज़रूर से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपकी क्या फ़ीस लगेगी, देखो यहाँ पे जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए कोई फ़ीस नहीं है, जैसे कि देख सकते हो। एससी एसटी और फीमेल कैंडिडेट के लिए भी कोई फ़ीस नहीं है, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो।
Selection process की अगर बात करूँ मैं तो सिलेक्शन प्रोसेस आप देखेंगे इंटरव्यू के बेसिस पे होगा, टेक्निकल एंड बिहेवियर बिहेवियरल आपको देखने को मिलेगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशंस और मेडिकल फिटनेस टेस्ट के आधार पे आपका सिलेक्शन प्रोसेस देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके लिए एप्लीकेशंस इंपॉर्टेंट डेट जो है वो बताई गई हैं, जो कि आप फॉर्म भरने की लास्ट डेट आपको 21/8/2024 तक देखने को मिलेगी। यहाँ पे बात करेंगे इसके कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड की, जो कि आप देख सकते हो। जहाँ पे आपको जब फॉर्म भरेंगे तो आपको marksheet, certificate, Aadhaar card, PAN card, caste certificate, resume, ठीक है, पासपोर्ट साइज फोटो वगैरह, तो ये आपके पास यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। टाटा स्टील की तरफ से जो बेनिफिट आपको देखने को मिलेंगे, मैंने आपको शुरू में बताया कि यहाँ पे कैंटीन की सुविधा है, बस की सुविधा, रूम्स बढ़िया, पीएफ वगैरह, ईएसआई बोनस वगैरह, ये आपको यहाँ पे फैसिलिटी देखने को मिलेगी। टाटा स्टील की तरफ से अगर मान लीजिए आपको वहाँ पे बताया गया है कि आपको कैसे आवेदन करना है, तो वो भी आपको मैं बताऊँगा। तो सबसे पहले हम चलिए बात करते हैं कि आपको अप्लाई करना कैसे है और क्या प्रोसेस रहेगा, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको गूगल पर आ जाना है, ठीक है। गूगल पर आओगे, गूगल पर आने के बाद यहाँ पे जो है आपको सर्च बार का एक ऑप्शन दिखेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। इस सर्च बार के ऑप्शन पे आपको जो है यहाँ पे टाइप करना होगा ऑनलाइन जॉब तक। जैसा कि आप देख सकते हो, मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डायरेक्टली दे रखा है, और या फिर आप गूगल के थ्रू भी आ सकते हैं। गूगल के थ्रू आपको टाइप करना है ऑनलाइन जॉब तक। ऑनलाइन जॉब तक जैसे आप टाइप करोगे तो आप देख सकते हैं इसकी ऑफिशियली वेबसाइट आप सबसे पहले ऊपर देखने को आपको मिलेगा W W W dot online job Tak dot online, ठीक है। आपको यहीं पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले ये जो है ऊपर देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं Tata steel downstream product limited T S D P L Jamshedpur recruitment 2024, ठीक है। अगर ये यहाँ दो चार दिनों बाद ये वीडियो देख रहे हो, अगर आपको यहाँ पे देखने को ना मिलता है तो आपको सर्च दिस ब्लॉक का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे जो आपको टाइप कर देना है टाटा स्टील, ठीक है। टाटा स्टील टाइप करने के बाद, और ये जो पोस्ट दे रखी है यहाँ पे तेईस चौदह, ठीक है, यानी कि दो हज़ार तीन सौ चौदह पद दे रखे हैं। इस पर डालने के बाद यहाँ पे ऐसे सर्च आपको कर देना है। अब जैसे यहाँ पे सर्च करोगे तो आप देख सकते हो आपको सबसे पहले जो टैब ओपन हो रही है यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाएगी सबसे पहले, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो मैंने आपको डिटेल बताई है बेसिक, वो पहले आपको पढ़ लेना है, समझ लेना आराम से, ठीक है। तभी उसके बाद आवेदन करना। आवेदन करने के लिए आपको क्या करना होगा, नीचे चले आना है, ठीक है। नीचे जब आओगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे लिंक दिखाई दे जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। Apply Online Link हो गया, नोटिफिकेशन का लिंक हो गया, ठीक है। तो Notification Link पे भी क्लिक करके आप पूरी डिटेल्स वहाँ पे देख सकते हो, नोटिफिकेशन में भी बताया गया है। और यहाँ पे आप देखोगे तो इसके लिए आपको नीचे थोड़ा स्क्रॉल करना है एंड अप्लाई का जो बटन है इस पर क्लिक करके आप अपने फॉर्म को भर सकते हो। फॉर्म कैसे भरना है, फॉर्म ये आपको खुल के ओपन होगा यहाँ पे इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए टाटा स्टील डाउन स्ट्रीम प्रोडक्ट का जो ऑफिशियली कैरियर पोर्टल है यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे डिप्लोमा we B tech candidate इसके लिए और आईटीआई कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है।
तो यहाँ पे सबसे पहले आपको फॉर्म भरना कैसे है, देखिए सबसे पहले अपना नाम भरना है यहाँ पे, फिर आपका जो भी प्रेजेंट कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है उसको भरनी है, जैसे कि सिटी, स्टेट, पिन कोड क्या है। अगर आपका एड्रेस सेम है तो इस पर टिक कर देना है यहाँ पे, ठीक है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन जैसे कि date of birth, gender, male female, category आपकी कौन सी है, मैरिटल स्टेटस मैरिड है या फिर अनमैरिड है, ठीक है, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करिए। उसके बाद ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर, अपनी क्वालिफिकेशन टेंथ की डालनी है और उसके बाद यहाँ पे ग्रेजुएशन कर रखा है तो ग्रेजुएशन की डालनी है, ठीक है। और यहाँ पे आपकी करंटली कहीं पे भी काम कर रहे हो तो उसकी डिटेल दे सकते हो। और यहाँ पे ईयर आपकी अगर काम कर रहे हो तो ईयर ऑफ एक्सपीरियंस, ठीक है। और यहाँ पे देखिए विलिंग टू रिलोकेट, रिलोकेट होना चाहते हैं तो यस पे क्लिक कर सकते हैं। करंट सीटीसी क्या है, और यहाँ पे आप अगर रिज्यूम को जो है यहाँ पे अटैच करना है तो रिज्यूम को अटैच कर लीजिएगा। अदर डिटेल अगर आप देनी चाहो तो दे सकते हो। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको जो ओनली पीडीएफ फाइल में आपको कन्वर्ट करके अपनी जो भी जैसे डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे कि टेंथ का हो गया, ठीक है, ट्वेल्थ का हो गया, ग्रेजुएशन का हो गया, कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, ठीक है, तो ये डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं पीडीएफ फाइल की मदद से, यहाँ पे सभी के सभी अटैच कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे एंटर कैप्चर कोड, ये कैप्चर कोड दे रखा है, इस कैप्चर कोड को यहाँ पे डालने के बाद सबमिट बटन पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो आई होप आपको यहाँ पे सारी समझ आ गई होगी। कोई डाउट अगर रह जाता आपका तो यार कमेंट करके जरूर से पूछ लेना, कमेंट में मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। वरना हम जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में नई वैकेंसी के साथ।